हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल shiv Coaching Classes पर स्वागत है। class-12 maths NCERT में चैप्टर थ्री पढ़ा रहा हूं, आव्यूह मैट्रिक्स और परिवर्त आव्यूह के क्वेश्चन करा रहे हैं, ठीक है। इसके पहले भी जो वीडियो मैंने अपलोड किए हैं वो प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएंगे। क्रम से देखना है तो प्लेलिस्ट विजिट कर लेना और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन भी प्रेस कर लेना। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। आज का पहला क्वेश्चन है, दो आव्यूह दे के रखे हैं ए और बी, हमें निकालना क्या है, बी परिवर्त और ए परिवर्त का मल्टीपल, मतलब बी का परिवर्त निकालना है और ए का परिवर्त निकालना है। इसके बाद हमको दोनों का गुणन करना है, ठीक है ना। और आपको सिद्ध भी करना है कि ए और बी का गुणा करके इसका परिवर्त निकालेंगे, ठीक है। और इसके बाद जो आपका बी का परिवर्त और ए का परिवर्त रहेगा इसका गुणा निकालेंगे और दोनों होने चाहिए बराबर, ठीक है। तो सबसे पहले अपन करते क्या है कि ए और बी का परिवर्त निकाल लेते हैं, है ना, ए परिवर्त और बी परिवर्त, ठीक है। तो चलिए हल करते हैं, ध्यान दीजिएगा, थोड़ा क्रम से करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, इजी है क्वेश्चन। आपके पास ए है, ए कितना है, एक, ठीक है, दो और तीन, ये आपके पास ए है। यदि हम इससे ए परिवर्त निकालना चाहें, ए परिवर्त, तो ए परिवर्त में क्या होता है कि जो आपका पंक्ति है वो स्तंभ में बदल जाता है। तो एक ही पंक्ति है, देख सकते हैं एक पंक्ति दिख रहा है, तो एक ही स्तंभ बनेगा। तो एक दो तीन, ये आपका परिवर्त निकल आया है। परिवर्त में केवल आपको ध्यान देना है, पंक्ति को किसमें, स्तंभ में बदल देना है। चीजें क्लियर। इसी प्रकार बी देखा जाए तो बी कितना है आपके पास, बी आपके पास है कितना है, तो एक दो तीन है, एक दो तीन है। डायरेक्ट इससे मैं निकालता हूं बी परिवर्त, तो बी परिवर्त में क्या होगा कि जो ये स्तंभ है वो पंक्ति में बदल जाएगा, एक दो तीन हो गया, ठीक है ना। अब हम निकाल लेते हैं बी परिवर्त और ए परिवर्त का दोनों का गुणन, ठीक है। तो चलिए कर लेते हैं बी परिवर्त और ए परिवर्त। तो बी परिवर्त कितना है आपका, वन टू थ्री, ठीक है। और इसके बाद गुणन में हो जाएगा, सॉरी ये लंबा होगा, ऐसा करिए, ए परिवर्त कितना है, एक दो तीन, तो एक दो तीन ये हो गया। अब गुणन में क्या होता है, first row first column, first row first column, तो एक एक कम एक, मतलब एक गुणे एक धन दो दूना चार, दो गुणे दो है ना, फिर तीन त्रिकाई नौ, मतलब तीन गुणे तीन, क्लियर। तो इसका जो वैल्यू टोटल आएगा, एक एक कम एक धन दो दूना चार धन तीन त्रिकाई नौ, तो नौ एक दस और दस चार चौदह, ये आपका आ गया केवल क्या आ गया, बी परिवर्त और ए परिवर्त का गुणा, ठीक है ना। अब हम इसको दे सकते हैं समीकरण एक, क्योंकि जरूरत पड़ेगा, इसको हम समीकरण एक दे दें, ठीक है, इतना क्लियर। अब हमको क्या निकालना है स्टूडेंट, ए बी, मतलब ए का गुणा बी से करना है, ठीक है ना, आव्यूह का। अब देखिए सारे गुणन नियम मैंने सब कुछ आपको समझा के रखा है, आप लोग शायद देखे होंगे। ए का मान कितना है, एक दो तीन, और बी का मान है एक दो तीन। होता क्या है, फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, तो सेम हो जाएगा एक गुणे एक धन दो गुणे दो धन तीन गुणे तीन। तो देख सकते हैं कितना हो गया, ए बी बराबर आएगा एक एक कम एक, दो दूना चार, तीन त्रिका नौ, कुल मिलाकर चौदह आ गया। ये ए बी का मान आ गया। अब ए बी का यदि परिवर्त निकालना चाहें तो ये आव्यूह में एक ही अवयव है, तो ये एक ही अवयव रहेगा क्योंकि एक पंक्ति और एक ही कॉलम है, इस पे कुछ है ही नहीं है, तो चौदह का चौदह ही रहेगा चाहे कितने बार परिवर्त निकालो। अब इसको आप समीकरण दो दे सकते हो। समीकरण एक में भी आपका आव्यूह के अंदर एक अवयव है, समीकरण दो में भी एक अवयव है, तो आप लिख सकते हो समीकरण एक व दो से, समीकरण एक व दो से जो आपका ए बी का परिवर्त है वो बी परिवर्त और ए परिवर्त के मल्टीपल के बराबर होता है, और यही हमको सिद्ध करना था, तो हो चुका है प्रूव्ड। ठीक है ना, सिद्ध हुआ, प्रूव्ड। ठीक है, यही सिद्ध करना था। ठीक है, हिंदी में लिखना चाहता तो लिख सकते हैं, यही सिद्ध करना था। तो पहला क्वेश्चन इजी था, आशा करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए अब देख लेते हैं दूसरे टाइप के क्वेश्चन को। तो अगला क्वेश्चन है आपका ए और बी दो आव्यूह है, इसमें क्या डिफरेंस है कि देखिए उस पर मैंने लिया था तो एक आव्यूह में एक पंक्ति था और एक आव्यूह में एक ही कॉलम था। इस पे आप देख सकते हैं दो पंक्ति हैं, है और तीन कॉलम है, और इस पे आपके तीन पंक्ति और तीन कॉलम। तो इस टाइप के क्वेश्चन भी आपसे आना चाहिए। तो करना क्या है, सेम सिद्ध करना है ए बी का परिवर्त और ए परिवर्त और बी परिवर्त का मल्टीपल। तो सबसे पहले अपन क्या निकालते हैं, ए बी निकाल लेते हैं, या हम ऐसा भी कर सकते हैं ए और बी का परिवर्त निकाल के मल्टीपल, कुछ भी कर लो कोई दिक्कत नहीं। चलिए तो हल करना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले क्या निकाल लें, ए बी निकाल लेते हैं। ए बी में क्या होगा, ए का बी से गुणा होगा, ठीक है ना। तो ए आपके पास कितना है, तो ए आपके पास दो चार माइनस एक, इसके बाद माइनस एक जीरो दो, ये आपके पास ए का मान है। और बी का मान कितना है आपके पास, तीन चार पांच, है ना, माइनस एक दो सात दो एक जीरो, ये आपके पास है बी का मान है। इन दोनों का मल्टीप्लाई करते हैं तो होता क्या है, फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, ध्यान दीजिएगा फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, तो करिए तीन दूना छह, चार एक कम चार और दो एक कम दो। फिर फर्स्ट रो सेकेंड कॉलम, तो दो चौको आठ धन चार दूना आठ, फिर ऋण है तो ऋण एक एक कम एक। फिर फर्स्ट रो थर्ड कॉलम, पांच दूना दस और फिर सात चौक अट्ठाईस, फिर एक का जीरो से तो जीरो ही हो जाएगा। इसी प्रकार आपका है यहाँ पे सेकेंड रो, ठीक है ना, तो सेकेंड रो फर्स्ट कॉलम, तो तीन एक कम तीन, ठीक है, जीरो का एक से तो जीरो ही हो जाएगा, फिर दो दूना चार, सेकेंड रो सेकेंड कॉलम, ऋण चार एक कम चार, दो का जीरो से जीरो, दो एक कम दो हो जाएगा। Second row third column, minus पांच एक कम पांच है ना, फिर हो जाएगा जीरो और फिर ये भी हो जाएगा जीरो। ये हो गया आपका क्लियर। चलिए आगे यदि कैलकुलेट करें तो देखिए यहाँ छह है और यहाँ चार दो छह, तो ऋण छह में धन छह मतलब जीरो हो जाएगा। यहाँ पर आठ और आठ कितना हो जाएगा सोलह, और सोलह में एक घटा दें तो आ जाएगा पंद्रह, ठीक है। यहाँ पर देखें तो अट्ठाईस और दस कितना होता है अड़तीस होता है, ठीक। यहाँ पर देखा जाए तो चार में आप तीन घटाओगे, माइनस तीन है ना, तो आ जाएगा वन। यहाँ पर देखा जाए माइनस चार धन दो तो माइनस दो आएगा। यहाँ पर देखा जाए तो माइनस पांच आएगा। ये आपके पास किसका मान आया, तो ए बी का मान आया, ए बी का मान मतलब ए का बी से हमने मल्टीप्लाई कर दिया। अब हमको करना क्या है, ए बी का परिवर्त निकालना है। तो ए बी का जब परिवर्त निकालेंगे तो करेंगे क्या, जो आपका पंक्ति है उसको स्तंभ में बदल दें, तो जीरो पंद्रह अड़तीस, फिर हो जाएगा एक माइनस दो माइनस पांच, ये आपके पास हो चुका है, ठीक है ना। और अब हमको निकालना क्या है, ए का परिवर्त और बी का परिवर्त, देख सकते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, जब ए का परिवर्त और बी का परिवर्त निकालूंगा तो सीधा चेंज हो जाएगा, पंक्ति का स्तंभ में और स्तंभ का पंक्ति में। डायरेक्ट मैं लिख रहा हूं ए का परिवर्त, ठीक है ना। तो ए का परिवर्त क्या होगा, जो ए का मान है दो चार माइनस एक है तो स्तंभ में हो जाएगा दो चार माइनस एक। क्वेश्चन आप देख सकते हैं, स्टार्ट में देखेंगे। फिर है ए माइनस एक जीरो और दो, ये डायरेक्ट हमने निकाल दिया परिवर्त। तथा बी का परिवर्त निकालना चाहते हैं तो बी का परिवर्त भी चेंज करेंगे, हो जाएगा तीन चार पांच हो जाएगा। इसके बाद माइनस एक दो सात हो जाएगा, दो एक जीरो हो जाएगा। ये क्लियर हो गया आपका ए का परिवर्त और बी का परिवर्त। अब हम दोनों का मल्टीपल करेंगे, मतलब गुणन निकालेंगे, तो बी परिवर्त और ए परिवर्त निकालने के लिए बोला है। ध्यान दीजिएगा, इसको हम समीकरण एक दे देते हैं, जिससे आगे आपको है ना प्रूव करने में आसानी हो जाए। चलिए, तो बी परिवर्त कितना है, यहां पे तीन माइनस एक दो, तीन माइनस एक दो है, चार दो एक है, पांच सात शून्य, ठीक है ना। इसके बाद आपका है ए परिवर्त कितना है, दो माइनस एक चार जीरो माइनस एक दो, ये आपके पास हो गया बी परिवर्त और ए परिवर्त। अब दोनों को क्या कर दें, गुणा कर दें। चलिए करिए, क्या होता है, फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, तो तीन दूना छह, ठीक है, माइनस चार एक कम चार, माइनस दो एक कम दो, फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम हो गया। फर्स्ट रो सेकेंड कॉलम, तो माइनस तीन एक कम तीन, फिर जीरो दो दूना चार, फिर आपका हो गया सेकेंड रो, तो चार दूना आठ, दो चौको आठ, और ऋण एक एक कम एक, ठीक है। फिर इसका सेकंड से मल्टीप्लाई करिए तो चार एक कम चार है ना, जीरो हो जाएगा, दो एक कम दो हो जाएगा। इसके बाद आपका थर्ड रो है, थर्ड रो फर्स्ट कॉलम, तो पांच दूना दस हो जाएगा, फिर सात चौक अट्ठाईस हो जाएगा और फिर जीरो का गुणा होगा तो जीरो हो जाएगा। थर्ड रो सेकेंड कॉलम तो माइनस पांच, फिर जीरो हो जाएगा और जीरो का दो से होगा तो जीरो होगा, क्योंकि जीरो का किसी से भी गुणा होता है तो जीरो ही बनता है। इसको कैलकुलेट करिए फटाफट, तो देखिए कितना होगा। यहां पर पुनः आ जाएगा जीरो, ठीक है ना। देखिए छह में छह जाएगा जीरो हो जाएगा, यहां पर आएगा एक, यहां पर आठ और आठ सोलह हो जाएगा, एक घटेगा तो पंद्रह आएगा। यहां पर देखा जाए तो आएगा माइनस दो और यहां पर देखा जाए तो अड़तीस होगा और यहां पर आएगा माइनस पांच। तो आपका आ चुका है बी और ए, इसको समीकरण आप दो दे दें। देखिए समीकरण दो में जो आ रहा है, मतलब बी परिवर्त ए परिवर्त का गुणन में जो आ रहा है वही चीज समीकरण एक में है। ध्यान दीजिए, यानी दोनों बराबर हैं, तो हम यहां पर बस अब लिख देंगे समीकरण एक व दो से, समीकरण एक व दो से जो आपका ए बी का परिवर्त आया वो बी परिवर्त और ए परिवर्त के गुणन के बराबर है और प्रूव्ड, सिद्ध हो गया। तो इस प्रकार के क्वेश्चन यदि आएंगे तो आपसे बन जाने चाहिए। अगला क्वेश्चन देखिए, आपके पास एक आव्यूह है, ठीक है ना, और ए का स्क्वायर निकालकर परिवर्त निकालना है और यहां पर ए का परिवर्त निकालकर स्क्वायर निकालना है, ठीक है, इजी है, चलिए करते हैं। ध्यान देना है, वर्ग मतलब ए का गुणा ए से ही करना है, ठीक है। अब यहां पर देखें कि दो पंक्ति और केवल दो ही कॉलम है, तो हल करना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले क्या करते हैं कि ए का गुणा ए से, मतलब ए स्क्वायर निकालते हैं, अर्थात ए का गुणा ए से करते हैं। तो इक्वल में हो जाएगा आपका ए का मान कितना, दो तीन पांच माइनस सात, और यहां भी कितना आपके पास दो तीन पांच और माइनस सात। गुणा कर देते हैं तो कितना आएगा, फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, तो दो दूना चार, ठीक है ना, और पांच तीन पंद्रह। इसके बाद फर्स्ट रो सेकेंड कॉलम, तो तीन दूना कितना हो जाएगा छह और सात त्रिक इक्कीस, माइनस इक्कीस हो जाएगा। इसी प्रकार सेकेंड रो फर्स्ट कॉलम, तो पांच दूना दस हो जाएगा, होगा ना, और सात पन्ना पैंतीस हो जाएगा। फिर सेकेंड रो सेकेंड कॉलम, तो पांच तिहाई पंद्रह हो जाएगा और सात सत्ता उनचास ऋण ऋण धन हो जाएगा, ठीक है ना। ये हो गया आपका। और इक्वल में कितना आएगा मेरे भाई, इक्वल में कितना आएगा देखिए, पंद्रह और चार कितना होता है उन्नीस, कितना होता है उन्नीस, और यहां पर इक्कीस में छह घटाएंगे तो माइनस पंद्रह आएगा। यहां पर देखिए तो माइनस पच्चीस आएगा, और आपका उनचास और पंद्रह जोड़ दें चौसठ आएगा। ठीक है, तो ये आपका है ए स्क्वायर। अब हमको क्या निकालना है, ए स्क्वायर का परिवर्त निकालना है, तो बदल दीजिए उन्नीस माइनस पंद्रह, अब ये जो दूसरा पंक्ति स्तंभ बदलेंगे तो माइनस पच्चीस और ये चौसठ। ये आपका कंप्लीट हो चुका समीकरण एक। अब हमको क्या निकालना है स्टूडेंट, यहां पर ए का परिवर्त निकालकर वर्ग निकालेंगे। ठीक है, सबसे पहले देखते हैं ए का मान कितना है, ए का मान कितना आपके पास, तो कितना है दो तीन पांच माइनस सात, तो ए का परिवर्त कितना हो जाएगा, बदल दीजिए तो हो जाएगा दो तीन, जो आपका पहला पंक्ति स्तंभ में बदल गया, दूसरा पंक्ति है तो दूसरा स्तंभ में बदल दिया हमने, तो ये हो गया आपका ए परिवर्त। अब निकालते हैं अपन ए परिवर्त का वर्ग, मतलब ए परिवर्त का गुणा ए परिवर्त से, ठीक है ना। तो दो पांच तीन और माइनस सात, इसका जो गुणा होगा दो पांच तीन माइनस सात से। क्लियर है ना। चलिए आगे हल करिए। फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, तो दो दूना चार और तीन तरकाई नौ, ठीक है। फर्स्ट रो सेकेंड कॉलम, तो पांच दूना दस और सात पाना पैंतीस। इसके बाद आपका सेकेंड रो फर्स्ट कॉलम, तो तीन दूना छह और सात त्रिक इक्कीस। फिर आपका जो है ये सेकेंड रो सेकेंड कॉलम, तो पांच तीन पंद्रह, ठीक है, पांच तीन पंद्रह और सात सत्ता उनचास, तो प्लस हो जाएगा। कैलकुलेट करिए कितना आएगा आपके पास, नौ और चार कितना होता है, नौ चार तेरह, थोड़ा सा मिस्टेक हो रहा है कहीं पे, दो दूना चार और पांच तीन पंद्रह, ये होता है पंद्रह। ध्यान दीजिएगा, फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम दो दूना चार और पांच तीन पंद्रह होता है, फिर दो पंचे दस, पांच सात पैंतीस, बाकी ठीक है। तो हो जाएगा उन्नीस, इसको कैलकुलेट करोगे तो आएगा माइनस पच्चीस, इसको कैलकुलेट करोगे तो आएगा माइनस पंद्रह और ये हो जाएगा चौसठ। इसको आप समीकरण दो दे सकते हो, ए परिवर्त का वर्ग, इसको दे दो समीकरण दो। अब देखिए समीकरण एक में जो वैल्यू है वही आपका समीकरण दो में है, तो आपका जो प्रूव हो रहा है समीकरण एक व दो से क्या प्रूव हो रहा है कि जो ए स्क्वायर का परिवर्त है वो ए परिवर्त के वर्ग के बराबर है, ठीक है ना। तो यही हमको सिद्ध करना था और प्रूफ भी हो चुका है। तो आशा करता हूं आज का छोटा वीडियो है और इस टाइप के सारे क्वेश्चन मैंने करा दिए, इसलिए मैं यहीं पे समाप्त कर रहा हूं। जो 3.7 है, मतलब एक्सरसाइज आपका 3.7 है, प्रश्नावली 3.7, तो वो अगले वीडियो में जल्दी आएगा। और अगले टाइप के क्वेश्चन जो भी रहेंगे, जैसे सममित आव्यूह होता है, विषम सममित आव्यूह होता है, शून्य सम आव्यूह होता है, तो सारी चीजें मैंने आ, मतलब तैयार कर रखी है, वीडियो भी जल्दी से बना के आपको दे दूंगा, ठीक है। तो चलते हैं, वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।